Hello students, welcome to my channel. तो आज हम अक्टूबर नवंबर 2018 सेमेस्टर थ्री के स्टैटिस्टिक्स सब्जेक्ट के papersolution करने वाले हैं यहाँ पर, और आने वाले पाँच वीडियो में हम इस पेपर को कंप्लीट करेंगे। ओके, तो आज हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा इस वीडियो के अंदर, जो कि रहेगा शॉर्ट क्वेश्चन। ओके, तो देखो यहाँ पर आपको फर्स्ट क्वेश्चन दस मार्क्स के लिए पूछते हैं स्टेट्स में, और यहाँ पर जो एक क्वेश्चन की वैल्यू होगी वो दो मार्क्स की रहेगी। मतलब आपको क्वेश्चन के अंदर टोटल फाइव क्वेश्चन पूछेंगे और हर एक क्वेश्चन की वैल्यू टू मार्क्स रहेगी। ओके, तो आपका टोटल दस मार्क्स के यहाँ पर शॉर्ट क्वेश्चन रह जाएँगे। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं 2018 का university का पेपर। ओके, देखो आपको यहाँ पर क्वेश्चन में क्या दे रखा है, ए की कुछ मैट्रिक्स दे रखी है और यहाँ पर बी की भी मैट्रिक्स दे रखी है। तो आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है ए इंटू बी। तो देखो सबसे पहले जब मल्टीप्लिकेशन आपको एग्जाम में पूछे तो आपको यहाँ पर लिखना है order of matrix, order of matrix. Okay, order of matrix A क्या हो जाएगा, तो देखो ए का में, ए में ऑर्डर क्या होगा, देखो इसमें ए के अंदर आड़ी लाइन कितनी है, दो है, तो टू इंटू सीधी लाइन कितनी है, तीन है, मतलब थ्री, या इसका ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स हो गया। और यहां पर ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या हो जाएगा, तो यहां पर हो जाएगा आड़ी लाइन कितनी है तीन और सीधी लाइन कितनी है वो भी तीन, मतलब थ्री मल्टीपल थ्री। ओके, तो ये आपका पहला स्टेप हो गया। अब यहां पर जब आप मल्टीप्लिकेशन करते हो, ठीक है, जब भी क्वेश्चन में आप मल्टीप्लिकेशन करते हो तो यहां पर मल्टीप्लिकेशन के लिए आपकी ये दो वैल्यू इक्वल होनी जरूरी है, तभी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, वरना नहीं। क्वेश्चन के अंदर मल्टीप्लाई तभी कर सकते हो जब मैट्राइसिस में ये चीज आपकी इक्वल होनी चाहिए। मतलब अब यहाँ पर आप a इंटू बी कर पाओगे तो करोगे। देखो यहाँ पर आपको a इंटू बी करना है, तो देखो a कितना है आपके पास, तो a को पहले लिख दो टू वन फाइव टू और सेवन थ्री। ओके, इंटू आप b करोगे तो b लिख दो, b कितना है three four five two seven two one nine और फोर।
ठीक है, अब देखो जब मल्टीप्लिकेशन करते हो आप तब आपको क्या करना है, सबसे पहले इस वाली लाइन को इस वाली लाइन से मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, मल्टीप्लिकेशन में क्या करते हैं, इस वाली जो लाइन है उसको पहले यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करते हैं। ओके, मतलब कि देखो यहाँ पर पहले दो है, यहाँ पर पहले तीन है, तो टू इंटू थ्री करोगे तो सिक्स हो जाएगा। ठीक है, प्लस यहाँ पर फाइव है, यहाँ पर फोर है, तो फाइव इंटू फोर करोगे तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी। बीच में प्लस आएगा, बीच में क्या होगा, प्लस ही होता जाएगा। सेवन इंटू फाइव करोगे तो सेवन इंटू फाइव कितना होगा, थर्टी फाइव, मतलब यहाँ पर आप थर्टी फाइव लिख। ठीक है, फिर आप क्या करोगे, लाइन चेंज कर दोगे। अब यही तीन वैल्यू को वापस फिर से इससे मल्टीपल करो। ठीक है, यही तीन वैल्यू को, मतलब देखो टू इंटू टू मतलब आंसर होगा four, plus seven into five thirty five, okay, plus seven into two forty हो गया। अब नेक्स्ट वापस आप इससे मल्टीपल करो वही लाइन को, मतलब देखो टू इंटू वन तो आंसर हो जाएगा टू, फाइव इंटू नाइन तो आंसर होगा फोर्टी फाइव, और सेवन इंटू फोर मतलब आपका आंसर होगा ट्वेंटी एट। ठीक है, तो आपने जिसको मल्टीप्लिकेशन किया उसको इस हिसाब से पहले लिख दो। ठीक है, अब आपकी लाइन यहाँ पर चेंज कर दो। देखो अब यहाँ पर इस वाली लाइन को फिर से दूसरे वाले बॉक्स के तीनों लाइन के साथ मल्टीप्लिकेशन करो एक के बाद एक। ठीक है, जैसे कि वन इंटू थ्री करोगे तो यहाँ पर थ्री होगा, प्लस टू इंटू फोर करोगे तो यहाँ पर एट होगा, प्लस थ्री इंटू फाइव करोगे तो यहाँ पर फिफ्टीन होगा। वैसे ही यहाँ पर इस वाली लाइन से मल्टीपल करो, one into two two plus seven into two fourteen plus three into two six, one into, अभी इस वाली लाइन से मल्टीपल करो, one into one one plus nine into two eighteen और plus three into four twelve हो गया। इसके बाद आपको यहाँ पर टोटल कर देना और कुछ नहीं करना। Twenty plus six plus thirty five मतलब यहाँ पर सिक्सटी वन हो गया। फिर three plus eight plus fifteen यहाँ पर आपका ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। फिर four plus thirty five plus fourteen मतलब यहाँ पर फिफ्टी थ्री हो गया। फिर यहाँ पर fourteen plus six plus two मतलब ट्वेंटी टू हो गया।
ठीक है। फिर 45 प्लस 2 प्लस 28 मतलब यहाँ पर 75 हो गया, और यहाँ पर 18 प्लस 12 प्लस 1 मतलब यहाँ पर 31 हो गया। हो गया, ये आपका कंप्लीट हो गया ए और बी का मल्टीप्लिकेशन। ओके, यहाँ पर आपका ये पूरा मल्टीप्लिकेशन कंप्लीट, जिसका आपको 2 मार्क्स मिलेगा। कंप्लीट। तो देखो ये कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं आगे। देखो क्वेश्चन नंबर 2, देखो आपको क्या बोला गया, two independent variable, okay, x and Y, उसमें आपको v दे रखा है, v of x यानी वेरिएंस ऑफ x दे रखा है 5 एंड वेरिएंस ऑफ y दे रखा है 1। आपको फाइंड आउट करना है v two x plus one. अब देखो इसका रूल्स क्या है, जब भी आपको वेरिएंस में इस तरीके से फाइंड करने के लिए बोले तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो 2 है ना उसका आप स्क्वायर कर दोगे, ठीक है। वेरिएंस में आप ये जो 2 है उसका स्क्वायर कर दोगे और v into x लिख दोगे, और यहाँ पर जो 1 है ना उसकी कोई भी इफेक्ट नहीं होगी, वो 0 हो जाएगा, ठीक है। वेरिएंस के अंदर प्लस माइनस की कोई इफेक्ट नहीं होती, यानी ये जो 1 प्लस करते हैं माइनस करेंगे, सिर्फ कोई आप सिर्फ अमाउंट को प्लस माइनस करते हो उसकी कोई इफेक्ट नहीं होती, ठीक है। अगर अमाउंट के साथ x और y होता तो कुछ फर्क पड़ता, लेकिन यहाँ पर तो सिर्फ अमाउंट ही है एक, तो यहाँ पर एक का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। उसके साथ x या y होता तो कुछ समझ में आता, वरना यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको क्या करना है 4, और यहाँ पर देखो इसकी वैल्यू आपको क्वेश्चन के अंदर दे रखी है 5, मतलब यहाँ पर 5 कर दो तो आपका आंसर हो गया 20। बस ये आपका आंसर आ गया, इसका आपको 2 मार्क्स दे रहे थे। कंप्लीट, फिनिश। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 क्या लिखा है देखो, the total population of the city is 2 lakhs. Okay, यानी एक सिटी है उसकी पूरी पॉपुलेशन जो है वो 2 लाख है। Out of it 13% women are in the child bearing age group, ठीक है। If the general fertility rate, देखो जनरल फर्टिलिटी रेट आपको दे रखा है सिटी का 35, मतलब आपको क्वेश्चन में जी एफ आर दे रखा है जनरल फर्टिलिटी रेट 35, तो आपको फाइंड आउट करना है टोटल नंबर ऑफ बर्थ, यानी टोटल कितने बच्चों ने नए जन्म लिए वो आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो देखो पहले तो आप यहाँ पर जी एफ आर की फॉर्मूला लिखो, क्या था, तो total number of birth divide by क्या करोगे, इंटू 1000, ध्यान रखना 100 मत कर लेना। यहां पर डिवाइड क्या हो करोगे, तो डिवाइड करोगे total number of women are, total number of women are in child bearing age, okay, group. ये आपका टोटल डिनोमिनेटर होता है। अब देखो यहाँ पर आपको जीएफआर तो दे रखा है 35 और यहाँ पर आपको यही तो निकालना है total number of birth, total number of birth यही तो निकाल रहे हैं हम क्वेश्चन में, यही तो पूछा है बर्थ कितना है इन टू थाउजेंड, लेकिन डिवाइड में देखो कितना होगा, तो देखो डिवाइड में जो होगा ना वो आपको दे रखा है। आपको देखो 2 लाख की पॉपुलेशन में से 13% वुमेन ऐसी है जो चाइल्ड बियरिंग एज ग्रुप में, मतलब आप क्या करोगे यहाँ पर 2 लाख का पॉपुलेशन में 13% वुमेन का आप आंसर निकाल सकते हो, ठीक है, 2 लाख का 13% कर सकते हो, मतलब आंसर होगा 26,000 women are in child bearing age group. Okay, ये आपको मिल जाएगा यहाँ से, तो उसको आप यहाँ पे डिवाइड कर दो। अब यहाँ पर क्या होगा, तो 35 इंटू 26,000 डिवाइड बाय आप 1000 कर दो, मतलब आपको मिल जाएगा टोटल नंबर ऑफ बर्थ, कितने बच्चों ने जन्म लिया वो आपको मिल जाएगा। तो 26,000 इंटू 35 डिवाइड बाय 1000 कितना आ रहा है, 910, यानी टोटल 910 बच्चों ने जन्म लिया होगा ये सिटी के अंदर, ठीक है, जिस सिटी की आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड है वो कंप्लीट हो गया। ये आपका क्वेश्चन यहाँ पर फिनिश हो गया, ठीक है, कंप्लीट। चलिए तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। अब देखो क्वेश्चन नंबर 4 जो है वो आपको लाइफ टेबल से पूछा गया, और लाइफ टेबल में देखो होता क्या, मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे देता हूँ फिर से एक बार। लाइफ टेबल में क्या होता है, तो देखो लाइफ टेबल में आपको यहाँ पर एक एक्स होता है, यहाँ पर एक एल एक्स होता है, ओके, और यहाँ पर एक डी एक्स होता है, और यहाँ पर एक क्यू एक्स होता है, और यहाँ पर एक पी एक्स होता है। फिर यहाँ पर कैपिटल एल एक्स होता है, और यहाँ पर टी एक्स होता है, और यहाँ पर ई एक्स का।
ओके, और यहाँ पर जो x होता है वो आपका एज होता है। जैसे यहाँ पर देखो एल एक्स दे रखा है मतलब 35, तो यहाँ पर 35 होगा x, मतलब ये जो होता है वो x होता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको देखो एल एक्स यानी एल थर्टी सिक्स फाइंड करना, मतलब यहाँ पर 36 ये वाली डिटेल्स आपको फाइंड करनी। आपको एल थर्टी फाइव मतलब कि एल एक्स का वैल्यू दे रखा है बीस दो सौ, ये आपको दे रखा है। और क्वेश्चन के अंदर आपको Q X, Q thirty five दे रखा है, मतलब यहाँ पर ये वैल्यू दे रखी है क्यू थर्टी फाइव। अब देखो क्वेश्चन में आपको अगर फॉर्मूला पता है कि क्यू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, तो डी एक्स डिवाइड बाय क्या होता है, तो एल एक्स होता है, ठीक है। क्यू एक्स का फॉर्मूला मतलब देखो क्यू एक्स आपके पास क्यू थर्टी फाइव बराबर क्या हो जाएगा, आपके पास D thirty five divide by L thirty five होना चाहिए। अब देखो क्यू थर्टी फाइव की वैल्यू आपके पास है zero point zero one five और डी थर्टी फाइव नहीं है तो आप निकाल सकते हो, और ये आपके पास है two zero two double zero, मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे ना, यहाँ पर सामने चला जाए तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो डी थर्टी फाइव यानी देखो two zero two double zero को पॉइंट जीरो फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर 303 आएगा, यानी कि यहाँ पर 303 होगा ये वैल्यू। अब ये वैल्यू 303 आ गई ना, मतलब कि ये जो आपको क्वेश्चन मार्क करके दे रखा है ना, ये वैल्यू मिल जाएगी। कैसे, देखो इसमें से ये लेस कर दोगे ना तो ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। कैसे, देखो यानी आपको एल थर्टी सिक्स निकालना है ना, यानी यहाँ पर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो आप क्या करोगे एल थर्टी फाइव में से डी थर्टी फाइव को लेस कर दो, मतलब बीस दो सौ में से तीन सौ तीन माइनस कर दो। देखो बीस दो सौ में से तीन सौ तीन माइनस कर दो तो आपका आंसर मिलेगा one nine eight nine seven. ये आपका एल थर्टी सिक्स आ गया जो उन्होंने पूछा था, ठीक है, कंप्लीट हो गया। ओके, तो देखो ये जो टेबल है वो तो आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये तो सब अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने बताया आपको यहाँ पर। अगर आपको डायरेक्ट फॉर्मूला पे क्वेश्चन सॉल्व होता है तो आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ये टेबल तो मैंने आपको सिर्फ याद करवाने के लिए बताया कि हाँ इतनी कॉलम हो सकती है ये टेबल के अंदर, लाइफ टेबल के अंदर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये भी क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, दो मार्क्स के लिए पूछा है। The probability that the man fishing at the particular place will catch one two three four fish. मतलब कि देखो आपको क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एक आदमी फिशिंग कर रहा है और वो फिशिंग से वो कितनी फिश पकड़ रहा है, देखो ये इतनी फिश पकड़ रहा है, ठीक है, इतनी फिश वो कैच कर रहा है, वन टू थ्री फोर। और इसकी जो प्रोबेबिलिटी है ना पी ऑफ एक्स, वो आपको दे रखी है, देखो 0.4, 0.3, 0.2 और 0.1, यानी ये 0.4 हो गया, ये 0.3 हो गया, ये 0.2 हो गया और ये 0.1 हो गया। आपको क्या बोला गया है, what is the expected number of fish he catch, कितने फिश वो एक्सपेक्टेड पकड़ सकता है इस प्रोबेबिलिटी के साथ। तो बस सिंपल सा x into P x कर देना, आपका आंसर आ गया। देखो मल्टीप्लाई करो 0.4, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, क्या आंसर होगा 0.4, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या आंसर होगा 0.6, यहाँ पर क्या आंसर होगा 0.6 और यहाँ पर क्या आंसर होगा 0.4। इसका टोटल कर लोगे, क्या टोटल आ रहा है देखो 0.6 प्लस 0.6 प्लस 0.4 प्लस 0.4, मतलब यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका 2। तो यहाँ पर आप इसको टोटल कर लो तो आपका आंसर होगा 2। मतलब देखो यहाँ पर एक्सपेक्टेड x कितना होगा, तो sigma x into P x होगा, आपका आंसर हो जाएगा 2, ठीक है। ये आपका कंप्लीट हो गया, यहाँ पर क्वेश्चन के सारे शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, ठीक है। ये पेपर के सारे शॉर्ट क्वेश्चन यहाँ पर फिनिश हो रहे हैं। तो देखो इजी थे शॉर्ट क्वेश्चन, अगर 10 मार्क्स यहाँ से ही ले लेते हो तो आपको पास होने के लिए बहुत ही इजी पड़ता है और ये ऑलमोस्ट आपको इजी क्वेश्चन देते हैं, ठीक है, इतने घुमा के नहीं देते। ओके चलो तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको लॉन्ग क्वेश्चन कंप्लीट करवाऊंगा, देखते रहिए। Good bye.